बात करते हैं अगनी वीर योजना की जब से ये योजना लागू की गई तब से इस पर राजनेती शुरू हो गई बात करते हैं और इस बीच खबर ये आ रहे है कि अगनी पत योजना में बदलाव को लेकर किंदर सरकार विजार कर रही है और सुत्रों ने बताया है कि हो सकता है कि सरकार इसे लेकर कोई बड़ा फैसला ले सकती है इंडिया की सरकार आएगी अगनिवीर योजना को उठा कर हम कूरे दान में फेग देंगे और मैं समझता हूं कि इलेक्षन का प्रभाव भी पड़ा है अगनिवीर की खास तोर में उत्रप्रदेश और बाकी जगा में अगनिवीर जो 24 के चुनावी पत पर सबसे जवलंत मुद्दा रहा अगनिवीर जिसे विपक्ष के बड़े बड़े नेताओं ने चुनावी मंच पर उठाया अब उस अगनिवीर योजना में बदलाव की सुगबगाहाट शुरू हो चुकी है क्योंकि इस मुद्दे का असर सियासी घमासान से लेकर चुनावी परिणाम तक में देखने को मिला अगनिवीर को लागू हुए लेड़ साल का वक्त हो चुका है और इन लेड़ साल में इसी स्कीम को रिव्यू किया जा रहा है अब सूत्रों से खबर है कि Department of Military Affairs ने तीनों सेना से इस पर रिपोर्ट मांगी है सेना इस बात पर चर्चा कर रही है कि अगनीवीरों के लिए ट्रेनिंग पिरिड को आम सैनिकों के लिए निर्धारित ट्रेनिंग की तरही किया जाए जबकि उनके सर्विस टाइम को बढ़ा कर चार के बजाए साथ वर्ष किया जाए जिससे उन्हें ग्रेचुईटी और पूर्व सैनिक होने का दर्जा दिया जा सके यानि जो मुद्दा चुनाव के वक्त उठा अब उस पर मन्थन शुरू हो चुका है अगनीवीर से जुड़े मामले पर आने वाले दिनों में किंसरकार के द्वारा कुछ बड़े फैसले लिए जासकते हैं जिस तरसे बड़े फैसलों की अगर बात करें जिस तरसे उनके जो सिवाकाल की जो अवदी पहले से तई थी चार साल, चार साल की अवधी को बढ़ा करके साथ से आठ साल किया दा सकता है राहूल ही नहीं सपा परमुक अखिलेश यादव भी इस योजना के विरोध में रहे हैं अखिलेश के मताबिक ये योजना अस्विकार यह है अग्निवीर योजना को युवा कभी सुईकार नहीं कर सकते देश की सुरक्षा के लिए अगर सिर्फ 4 साल की नोकरी देंगे और उसमें भी आपको कोई सुईधा नहीं मिलेगी और देश के लिए मनने पर सैनिक को सम्मान नहीं मिलेगा इन चार वर्षों के भीतर कोई भी इस नोकरी को स्विकार नहीं करेगा और गरीबों की मदद करने की पॉलिटिक्स हो राजनेती हो अगनी वीर अब भाईया मैं आपको बता रहा हूँ अब हमारे पास पारलिमंट हाउस में सेना बैठी हुई है सेना बैठी हुई है इस बाहर हमारी पूरी कोशिच होगी ओपोजिशन में बैठे है मगर अगनी वीर को ओपोजिशन में रड़ करने की कोशिच करें मैं समस्ता हूँ अगनी वीर ववस्ता तुरंत खतम होने चाहिए सरकार को स्विकार करना चाहिए दरसल अगनीवीर योजना, पेंशन बिलको कम करने और सशस्त्र रिबलों में युवाओं की भरती को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गई थी हाला कि नए भरती किये गए सेनिकों के बीच ट्रेनिंग और विश्यसक्यता की कमी को लेकर चिंताएं जताई गई ये योजना साड़े सत्रह साल से 21 साल की आयू वर्ग के युवाओं के लिए है जिसमें चार साल की अबधी के लिए भरती करने का परावधान है वही 25 परतिशत अगनिवीर को 15 साल तक बनाए रखने का परावधान है योजना के मताबिक 75 परतिशत अगनिवीर जो 4 साल में रिटायर होंगे उन्हें 12 लाख रुपए एक मुष्ट दिया जाएगा अब खबरे हैं कि सशस्त्र बल सेन्य भरती के लिए अगनिपत योजना में संभावित बदलावों पर चर्चा कर रहे हैं इसमें बदलावों के लिए मुख्य पहलू 25 परतिशत रिटेन करना और ट्रेनिंग पीरियड वाले मुद्दे हैं जिनको लेकर अंदर खाने चर्चा शुरू हो गई है ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज एटीन